नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी लोग? होप करता हूं कि आज आपका दिन अच्छा गया होगा। वैसे ऑप्शंस बायर का दिन अच्छा नहीं गया होगा, ये मैं अपने ऊपर लेके फील करता हूं, बट कल की जो लॉन्ग पोजीशन थी उसने आज मुझे अच्छा खासा डेंट दिया। सुबह देखिए एक मैसेज मैंने यहाँ पर किया था, booked my long trading loss, will look for good opportunity and enter as per market direction. फिर मैंने कुछ फायर फाइटिंग की, कुछ फिन निफ्टी में काम किया, कुछ बैंक निफ्टी में काम किया। ओवरऑल जो आज का लॉस बुकिंग है वो मैंने लगभग लगभग मान के चलिए बुक्ड लॉस की बात करें तो 3.58 लाख के आसपास का मैंने यहाँ पर लॉस बुक किया, यानी कल जितना कमाया था उससे ज़्यादा मैंने आज मार्केट को यहाँ पर दे दिया। अब देने का क्या मतलब है, क्या लॉजिक था, तो पहले एक बार ना मैं आपको ना बाजार के बारे में समझाता हूँ कि क्यों मैं आज लॉस बियर किया और क्यों मैं लॉस को बुक किया। देखिए सबसे पहले मुझे क्या लगा था, अब ये सारी चीज़ें ना आपके लिए एक एडुकेशन पर्पज के लिए होनी चाहिए, आपको समझना पड़ेगा। एक एक चीज़ जब आप समझोगे तो आपको और अच्छा ट्रेडिंग वो मिलेगा। अब मेरा लॉस हुआ उससे आपका तो कुछ, आपके जेब में तो कुछ जाएगा नहीं, मेरा प्रॉफिट है उससे आपके जेब में कुछ नहीं जाएगा। मैं ये चीज़ें इसलिए बताता हूँ सो that आपको समझ में आए कि यहाँ पर ओवरनाइट पोजीशन के अंदर क्या-क्या रिस्क इन्वॉल्व है जिनको समझना चाहिए। देखिए मार्केट के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक गलती हुई जो हमारे पूरे के पूरे लॉस को यहाँ पर किया। मार्केट ना गैप डाउन ओपन हुआ और गैप डाउन ओपन होने के बाद बहुत तेज कैंडल आया और इससे क्या हुआ, जो आईवी प्रीमियम्स के थे वो बहुत तरीके से टूटे। अब मैं इसके ऊपर एक सेपरेट क्लास बनाऊंगा किस तरीके से आईवी इलेक्शन के समय, वार के समय कैसे क्रैश्ड होता है, वो अलग की बात है। अब जब ये हुआ तो मेरा लॉस बढ़ के बहुत ज़्यादा हो गया। इनिशियली इतना लॉस नहीं था, इनिशियल थोड़ा कम ही लॉस था, बट जब ये नीचे जाने लगा और ये डे लो के आसपास आया तो मुझे यहाँ पर थोड़ा थोड़ा डर लगने लगा। और डरना क्यों नहीं चाहिए भाई, करीब करीब मेरे पास 2400 के आसपास क्वांटिटी थी तो मैं डरा और मैंने अपने पोजीशन को यहाँ पर क्या किया, बुक करना स्टार्ट किया। बुक कर लिया, उसके बाद मार्केट देखिए ऊपर गया। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है ना कि कल यहाँ पर जितने भाव में मैंने लिया था उतना भाव तो मार्केट यहाँ पर जाने पर भी उस कॉल का नहीं कर पाया। सोच लीजिए कितना बड़ा इंपैक्ट है। तो अब मुझे इस बात की खुशी लग रही है कि चलो लॉस मेरा थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, इसको मैं रिड्यूस कर सकता था, रिड्यूस किया भी, लगभग लगभग तीन अस्सी तीन पचासी के आसपास लॉस था, तो दो दो सौ चार चार सौ क्वांटिटी से थोड़ा कॉल पुट थोड़ा कॉल पुट का ट्रेड यहाँ पर बनाया। और आज के लिए मैं कोई पोजीशन नहीं ले गया हूँ, आज मैं न्यूट्रल बैठा हुआ हूँ। अब ये देखो यार हो क्या रहा है मार्केट के अंदर। जैसा मैं आपको बार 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 कह रहा हूँ ना कि मार्केट के अंदर कभी एक ग्रीन कैंडल बन रही, फिर फॉलो अप बाइंग आ नहीं रही है, फिर ग्रीन कैंडल बन रही है, फिर डोजी कैंडल बन रही, आज फिर अचानक से मार्केट ने यहाँ पर एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन कर दिया। अब ऐसी सिचुएशन में हमने तो यार एक अच्छा खासा ब्रेकआउट, एक अच्छे खासे सपोर्ट पर लिया, बट मार्केट के अंदर ऑप्शंस ट्रेडर के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत क्या है ना कि हमारा दुश्मन सिर्फ और सिर्फ क्या है, एक तो यार ठीक है, प्रीमियम हमारा दुश्मन है, टाइम हमारा दुश्मन है, उसके साथ साथ यार ये जो 50 तरीके की आईवी वगैरह उस ऑप्शंस के साथ इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक वैल्यू है वो सारे हमारे दुश्मन है। इसीलिए बोला जाता है कि ऑप्शंस बायर बेचारे हमेशा फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं, इसीलिए मेरा बाल भी पक रहा है, ठीक है। तो इससे आपको क्या सीख मिलती है कि अगर आज आपने प्रॉफिट बनाया तो आप अपने आप को बहुत बड़ा ट्रेडर मानिए, क्योंकि आज का दिन ऑप्शंस बायर के लिए नहीं था। मार्केट ढुमचुक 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 कर रहा है, पता नहीं ये ढुमचुक ढुमचुक क्या होता है, बट मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पर देखिए एक तरीके का एक पैटर्न बना रहा है और ये पैटर्न सही नहीं है। मुझे लगता है कि यहाँ पर इस पैटर्न को हम जो भी फ्लैग एंड पोल आप बोलना चाहो बोल सकते हो। एक्चुअल में मार्केट है यहाँ पर थोड़ा सा अगर ट्रेंड लाइन देखोगे तो वीकनेस यहाँ पर शो कर रहा है। ये एनालिसिस अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कल किस तरीके से हम एक्सपायरी ट्रेड करें, लेकिन उसके पहले दोस्तों हम लोगों को यह समझना है कि क्या हुआ कल रात को, गैप डाउन क्यों हुआ। अब देखिए उसको समझने के लिए आपको सबसे पहले यह समझना पड़ेगा कि मार्केट के अंदर कल हुआ क्या था। तो अगर आप देखोगे तो कल आ, रात को मार्केट में डेटा आता है अमेरिकी बाजार का, मैन्युफैक्चरिंग डेटा क्या है। अब आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो लोग मुझे जानते होंगे, मैंने इसको डिकोड करके कल आपको बताया है कि जब मैन्युफैक्चरिंग डेटा अच्छा आता है इसका मतलब क्या है कि जो फेड हैं वो देख रहे हैं कि भाई एक तो लोग खर्चे कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग डेटा अच्छी आ रही है, लोगों की पर्सनल स्पेंडिंग बढ़ रही है। अब मैं ऐसे सिचुएशन पे जहां पर मेरी इकोनॉमी ड्राइवन हो रही है, मैं रेट कट क्यों करूं? और जब मैं रेट कट करूंगा ही नहीं, मैं रेट कट नहीं करूंगा, ठीक है, तो इसका इम्पैक्ट क्या हुआ कि जो स्टॉक मार्केट के पार्टिसिपेंट हैं इसको बुरी तरीके से लिए, और इस पर्टिकुलर सेक्टर की वजह से मेरा जो पर्टिकुलर पीएनएल है वो आज गैप डाउन की वजह से पिट गया। अब आज की लेटेस्ट न्यूज क्या है उस पर नज़र रखते हैं। आज जर्मनी की सीपीआई डेटा रिलीज होने वाला है साढ़े पाँच बजे, उसको ध्यान में रखना है। दूसरी चीज़, इंडिया का भी आज H S B, H S B C P M I data निकल के आया है, जो कि ठीक है, सिग्निफिकेंट अच्छा है, बट ये भी वही है कि रेट कट करने के ऊपर अब नहीं है। तीसरी चीज़, कयास ये लगा जाता है quarter three F Y twenty five के ऊपर R, R B I rate cut करने के लिए अग्रसर होगा, यानी आगे बढ़ेगा। तो ये कुछ डोमेस्टिक न्यूज़ हो गए, या ये कह लो कि कुछ ऐसे न्यूज़ है जो मार्केट को ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहे हैं। और इंडिया में सबसे बड़ा न्यूज़ तो आपको दिख ही रहा है, चुनाव चल रहा है, चुनाव में क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो सबसे बड़ा न्यूज़ है। अब आ जाते हैं कल Banknifty Expiry में किस तरीके से ट्रेडिंग का प्लान करेंगे। तो देखो आज का भी दिन कोई बहुत बुरा दिन नहीं था, अगर आपने प्रॉफिट बनाया तो कमेंट में लिखना, और अगर आपने लॉस किया तो भी लिखना यार, कोई बात नहीं, लॉस प्रॉफिट तो गेम है, नहीं समझेंगे तो कैसे काम होगा। अब यहाँ पर आप देखोगे तो ये एक तरीके का डोजी कैंडल है, लेकिन इस डोजी कैंडल के अंदर सेलिंग प्रेशर आप ऊपर से ज़्यादा देख पा रहे होगे as compare to buying pressure. Selling pressure आने की वजह से अब क्या हो जाएगा कि यहाँ पर एक पर्टिकुलर जोन में सेलर्स हावी हो जाएंगे। यहाँ पर सेलर्स बैठ गए हैं, यहाँ पर बायर्स बैठ गए हैं।
अब अगर हमें कल के दिन ट्रेड करना है, एक्सपायरी भी है कल के दिन, तो हम लोग दो तरीके से काम कर सकते हैं। पहला, हम लोग दो टाइम फिक्स कर सकते हैं, एक 9:15 से लेकर हमें ट्रेड करना चाहिए 12:30 बजे तक, ठीक है। उसके बाद दूसरा हमारा जो टाइम जोन होगा वो हो जाएगा 2 पीएम से लेकर 3 पीएम तक। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ 3 5 पीएम तक? देखो जनरल क्या हो रहा है ना कि मार्केट इस बीच में 12:30 से लेकर 2 बजे तक पक्का साइडवेज हो जाता है। आज देखो, आज का डेटा देख लो, कल का डेटा देख लो, तो मैं नहीं चाहता हूँ कि अननेसेसरी आप लोग ट्रेडिंग करो इस पर्टिकुलर पीरियड में जहां पर आपको डेटा स्ट्रांग ना मिले, बायर और सेलर के वॉल्यूम्स ना मिले, यहाँ पर आप थोड़ा सा इसको छोड़ सकते हो। कैसे ट्रेड प्लान कर सकते हो उसको इस चार्ट में हम लोग देखते हैं। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं। अब देखिए, अगर आप डे वाइज टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो मार्केट कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा स्ट्रक्चर बनाया है, लेकिन जो गौर करने वाली बात है वो ये है कि चलो भाई यहाँ पर भी अच्छी खासी सेलिंग है, ऊपर से भी सेलिंग है, ऊपर से भी सेलिंग है। याद करिए क्या हुआ था जब बहुत बड़ा कैंडल बना था लेकिन टॉप से सेलिंग आई थी, और सेलिंग आने के बाद क्या हो रहा है, मार्केट तड़ाक से सेलिंग की तरफ निकल रहा है। और ये कैंडल देखिए, जब पूरा का पूरा बॉडी इस पे सेलिंग प्रेशर कम है तो मार्केट काफी अच्छा ऊपर गया। तो यही अगर एनालिसिस हम लोग यहां उठा के फिट कर दें तो मुझे लगता है कि मार्केट के अंदर जब तक मार्केट अब इस पर्टिकुलर जोन में है, इसके हाई को क्रॉस ना करे, तब तक हमें पुट साइड के अंदर काम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए दोस्तों, देखो कैसे मैं बता रहा हूं, कब कब करना है वो सुन लो। अब मैं यहां पर ना 15 मिनट का चार्ट आपके लिए लगा रहा हूं, ध्यान से सुनना। अब देखो मार्केट ने क्या किया है कि एक पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट जोन बना दिया है, एक जोन बना दिया है जहां पर सब लोगों को लाकर खड़ा कर दिया है। ये वो जोन है, ठीक है, ये देखो ये वो जोन है, यहाँ पर सब लोगों को लाके खड़ा कर दिया है। जितने भी बायर हैं, जितने भी सेलर्स हैं, सब लोग यहाँ आके खड़े हो चुके हैं। सबको इंतजार है कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा, सब वेट कर रहा है कि मार्केट तोड़े, मार्केट ऊपर जाए। और हमारे लिए एक रेजिस्टेंस जोन मार्केट कहाँ क्रिएट कर दिया है, यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा एक रेजिस्टेंस जोन हो गया, इसको मैं यहाँ तक एक्सटेंड कर देता हूँ, ये मेरा एक रेजिस्टेंस जोन हो गया। बस अब आप ये देखो कि हमारे पास एक छोटा सा जोन है और इस जोन के अंदर मार्केट ट्रेवल कर रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। और वह विक आप देखो, आप 15 मिनट के कैंडल में विक देख रहे हो, ये दिखाता है कि भाई मार्केट के अंदर जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो बिल्कुल तैयार नहीं है अपने आप को एक डायरेक्शन में ले जाने के लिए। आप देखो भाई, ये देखो, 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 ऐसा लग रहा है सुई लग रहा है, इंजेक्शन टाइप का। तो मेरा ये कहना है कि कल के दिन अगर मार्केट के अंदर हमें ट्रेड प्लान करना है तो बड़ा खास तरीके से हमें प्लान करना पड़ेगा। 47,450 के नीचे मैं पुट साइड का प्लान करूंगा, उसके पहले कुछ छूऊंगा नहीं भैया। कल का दिन नहीं करूंगा ट्रेड तो चल जाएगा, लेकिन मैं आज मेरा हाथ बहुत अच्छा जला है ना, बीटीएसटी अभी कुछ दिन तक ले जाऊंगा ना कुछ करूंगा, खाली याद से इंतजार करूंगा। 47,450 के नीचे हम 47,350 और 47,200 के टारगेट की प्रतीक्षा कर सकते हैं। और अगर मान लो मार्केट क्या होता है, गैप डाउन खुल के यहाँ पर कहीं पर आता है और सपोर्ट लेता है। अब चूंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है और अगर मार्केट मान लो 47,490 से लेकर 47,450 तक, ठीक है, इस एरिया पर मान लो मार्केट सपोर्ट लेने लगता है और सपोर्ट लेके यहाँ पर बड़ी बड़ी कैंडल्स बनती है, फॉलोअप कैंडल्स बनती है, तो ये जो लेवल है ये बाइंग लेवल भी बन जाएगा। तो केवल ये मत सोचना कि यहाँ पर सेलिंग करना है, डिपेंड ये करता है कि अगर इसको ब्रेक डाउन देता है तो सेलिंग में घुसना है, और अगर यहाँ पर मार्केट जाता है सपोर्ट लेता है तो मैं यहाँ पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी भी खोजने की कोशिश करूंगा। क्या पता मार्केट यहाँ पर वीक हैंड वालों को निकाल निकाल के फिर से ऊपर जाने की कोशिश करे, या क्या पता मार्केट यहाँ पे एक्यूमुलेट करके फिर से नीचे जाने की कोशिश करे। ये छोटी सी एक चीज़ समझना, तो ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरा बात, अगर मान लो मार्केट फ्लैट खुलता है या थोड़ा गैप अप खुलता है, तो गैप अप खुलने के बाद हमारे पास क्या है, ये देखो ये पर्टिकुलर एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पर तो काम करोगे नहीं, तो मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो कम से कम इस तरीके का चैनल बना के ब्रेकआउट दे, या तो इसको ब्रेकआउट दे जो कि 47,650 के ऊपर है, या तो 47,650 का ब्रेकआउट देगा तो मैं यहाँ पर कॉल साइड का पोजीशन बनाऊंगा, और अगर यहाँ पर मुझे रेजिस्टेंस लेते हुए दिखेगा मैं पुट साइड का पोजीशन बनाऊंगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब एज मार्केट कुछ नहीं डिसाइड कर पा रहा है तो मैं भी अभी कुछ नहीं डिसाइड करूंगा। अगर मुझे टॉप पर कहीं मिलता है मार्केट तो मैं यहाँ पर एक सेलिंग का प्लान करूंगा, डिपेंडिंग कि मार्केट के कैंडल्स और मार्केट की ओआई और मार्केट का प्रोफाइलिंग क्या बोल रहा है। और अगर मार्केट मुझे यहाँ पर एक सपोर्ट ट्रेड देता है तो मैं यहाँ सपोर्ट का प्रोवाइड करूंगा, और अगर इसको ब्रेकडाउन देता है तो मैं यहाँ पर एक पुट प्रोवाइड करूंगा। मैं इस बीच में ना बहुत परेशान हो चुका हूँ, मैं इसमें ट्रेड नहीं करूंगा, ये मेरा कल के लिए एक ट्रेडिंग प्लान रहेगा, ठीक है। आप लोग भी जब भी इस तरीके की कोई भी ट्रेडिंग प्लान बनाइए तो एक चीज़ एकदम सख्त बना लीजिए। जैसे मेरा लॉस हुआ, मैं चाहता तो उसमें खूब इधर उधर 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 करता, लेकिन मैंने कहा कि यार ठीक है चलो, कल कमाए थे आज दिए हैं, थोड़ा ज़्यादा दे दिए हैं, गैप डाउन हुआ ही मेरे इतना बुरी तरीके से प्रीमियम क्रश हुआ मुझे पता नहीं था, बट इट्स ओके. अब मैं कल कमाने के पीछे जाऊंगा, हो सकता है मेरा एक दो ट्रेड बहुत अच्छे यहाँ पर परफॉर्म हो जाए, क्योंकि मार्केट ऐसा है ना कि आप कितना भी रो गा लो पैसा नहीं दे रहा है, खास करके ऑप्शंस बायर को, लेकिन कब तक नहीं देगा, एक दिन तो आएगा हम दबा के पैसा निकालेंगे, और उस दिन का प्रतीक्षा करने के लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। एनालिसिस पार्ट पर ध्यान दीजिए, ये लेवल और इस लेवल को अपने चार्ट पर जरूर मार्क करिएगा, क्योंकि बहुत लंबा कंसोलिडेशन फेज यहाँ पर मार्केट ने दिखाया है, और जितना ज़्यादा मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट होके गिरेगा या उठेगा उतना ही तगड़ा मूवमेंट ऊपर या नीचे की डायरेक्शन में आएगा। अब किधर आएगा वो तो कल बताएगा। बाकी आप लोगों के पास अगर कुछ न्यूज़ वगैरह ऐसे फ्लोड हैं या आपको पता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में फील फ्री आप लिखना ज़रूर। Bye, have a great day, जय श्री राम।